अनेक वर्षों से गोंदिया का मराठा समाज छत्रपति श्री शिवाजी महाराज की मूर्ति स्थापित करने को लेकर प्रतीक्षारत रहा। गोंदिया शहर के मनोहर चौक स्थित पाँच स्क्वायर फीट शासकीय जगह भी प्रतिमा के लिए चयनित कर महाराज की प्रतिमा को स्थापित करने मराठा समाज प्रयासरत था। पिछले साल फरवरी 2023 में समाज व अन्य सामाजिक संगठनों के माध्यम से एकजुट होकर तेरह फीट ऊंची अश्वारूढ़ छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति को गोंदिया लाकर ढोल नगाड़ों के साथ उनका स्वागत, वंदन, अभिनंदन किया गया। पर प्रशासकीय स्तर पर प्रतिमा स्थापित करने की अनुमति न मिलने पर प्रतिमा स्थापित नहीं हो पाई। इस मामले पर श्री शिव छत्रपति मराठा समाज निरंतर प्रयास कर रहे हैं और उन्होंने जिले के पूर्व पालक मंत्री डॉक्टर परिणय फुके को इस बात से अवगत कराकर प्रशासकीय बाधाओं को दूर करने व शासन स्तर पर सकारात्मक कदम उठाने की अपील की थी। दो फरवरी को पूर्व पालक मंत्री डॉक्टर परिणय फुके ने मराठा समाज के पदाधिकारियों एवं समाज बंधुओं के साथ जिलाधिकारी कार्यालय में बैठक लेकर श्री छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा स्थापित करने को लेकर समाधान पूर्वक रास्ता निकाला। इस समाधानकारक बातचीत में पूर्व पालक मंत्री फुके ने कहा कि छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा स्थापित करना कोई धार्मिक प्रयोजन नहीं है, ये सार्वजनिक प्रयोजन है, इसलिए प्रतिमा स्थापित होनी चाहिए। इस पर प्रशासकीय स्तर पर सहमति दर्शाते हुए मराठा समाज को प्रतिमा स्थापित करने की अनुमति प्रदान की गई। फुके ने कहा कि जल्द ही शासन स्तर पर प्रतिमा स्थापित कर शासकीय जगह मराठा समाज की देखरेख समिति को दिलाने का पुरजोर प्रयास करेंगे। उन्होंने कहा कि मुझे विश्वास है कि राज्य की सरकार छत्रपति शिवाजी महाराज के 350वें राज्याभिषेक महोत्सव के दौरान महाराज की प्रतिमा हेतु तय जगहों को समाज को समर्पित करने का कार्य करेगी। इस दौरान मराठा समाज द्वारा पूर्व पालक मंत्री का जोरदार तालियां बजाकर एवं पुष्पगुच्छ देकर आभार प्रकट किया गया। उन्होंने कहा कि आगामी 19 फरवरी को प्रतिमा भव्य रूप में स्थापित की जाएगी, जिसका साक्षी पूरा गोंदिया होगा। इस दौरान विधायक विजय रहांगडाले, जिलाधिकारी चिन्मय गोतमारे, पुलिस अधीक्षक निखिल पिंगळे, निवासी उप जिलाधिकारी स्मिता बेलपत्रे, तहसीलदार शमशीर पठान, पीआई चंद्रकांत सूर्यवंशी, मराठा समाज पूर्व नगराध्यक्ष अशोक इंगले, दीपक कदम, संतोष जाधव, आदित्य सावंत, राजेंद्र जगताप, सीमाताई बड़े, अमृत इंगले, आलोक पवार, भावनाताई कदम, दत्ता सावंत, प्रतीक कदम, अमित झा, काळे, रमेश दलदले, नरेंद्र तुरकर, बालाराम व्यास सहित अनेक मराठा समाज व अन्य समाज बंधुओं की उपस्थिति रही। INBCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।